जै स्री कृष्णा आज रभीवार की दिन आईए सुनते हैं भगवान सुर्यदेव और भोले नात की यह कथा भगवान सीव भोले नात हैं उनकी सरण में जो जाता है उसकी वे रच्छा करते हैं उसकी पुकार सुनते हैं वे आसानी से भगतों की पुकार सुन प्रसन हो जाते हैं और उनकी मनों कामनाएं पूर करते हैं ऐसे ही एक असुरमाली और सुमाली अपनी पुकार लेकर महादिर की सरण में पहुच गए फिर ऐसा हुआ कि किसी ने कभी परिकल्पना भी नहीं की थी भगमान सीव के क्रोध का सिकार शुर्य देव को होना पड़ा भगमान सीव ने अपने सस्त्रति सुर से शुर्य देव पर प्रहार कर दिया था जिससे पूरी स्रिष्टी अंधकार में हो गए थी क्या थी ओ घटना आये जानते हैं उसके बारे में ब्रह्म वैवर्त पुरार के अंशार असुर्माली और शुमाली को गंभी सारिरिक पीरा थी शुर्य देव की अवहेलना के कारड वे इससे मुक्ती नहीं पा रहे थे उन दोनोंने भगवान सीव के सरण में जाने का निश्य किया उन दोनोंने भगवान सीव के समझ अपनी पीरा व्यक्त की और नठीक होने का कारड शुर्य देव की अवहेलना को बताया अशुर्माली और सुमाली की ब्यथा सुनकर भगवान सीव ब्याकुल हो उठे इसके परड़ाम स्वरू उनको क्रोधा गया उन्होंने ततकाल त्रिसूल से शुर्य देव पर प्रहार कर दिया भगवान सीव के वार को कौन सहन कर सकता था त्रिसूल के वार से शुर्य देव अचेत होकर अपने रत से नीचे गिर गए और पूरी स्रिष्टी अंधकार मैं हो गए शुर्य देव कश्य प्रिसी के पुत्र है शृष्टी में अंधकार होने और भगवान सीव के प्रहार के बारे में कश्य प्रिसी को जब पता चला तो विक्रोधी थो गए उन्होंने भगवान सीव को पुत्र की दसा पर दुखी होने का स्राप दिया कहा जाता है कि इस्राप के वज़से ही भगवान सीव ने गरेश जी का सिरकाटा था दूसरी तरफ जब सीव जी का क्रोध सांथ हुआ तो उन्होंने देखा कि स्रिष्टी अंधकार मैं है तब उन्होंने शुर्यदेव को जीवन दान दिया शुर्यदेव की चेतना वापस आए तो उन्होंने पिता के स्राप की जानकारी हुई वे दुखी हो गए तब ब्रह्माजी ने उनको समझाया भगवान स्रियो ब्रह्माजी भगवान विश्डू उनके पिता कस्यप्रिशी ने आसिर भाद दिया फिर सुर्यदेव अपने रत पर सवाध होकर स्रिष्टी को प्रकास मैं करने लगे ब्रह्माजी ने असुरमाली और सुमाली को कष्ट से मुक्ती के लिए शुर्य उपासना का महत्व समझाया दोनोंने बिधी भिधान से शुर्य देव की पूजा की जिससे शुर्य देव प्रशन हुए और उन दोनों को रोगों से मुक्त किया सनातन धर में शुर्य देव प्रमुक्ष देवताओं में से एक हैं बैदिकाल से शुर्य भगवान की पूजा चली आ रही है माना जाता है कि जो भक्त सच्चे मन से शुर्य देव की पूजा उपासना करते हैं उनकी सभी इच्छाएं शुर्य देव अवश्य पूरी करते हैं शुर्य देव एक ऐसे देवता हैं जिनके हम हर दिन साचाद दर्सन करते हैं ऐसे में शुर्य देव को रोजाना अर्ग देना लाबदायक माना गया है लेकिन रभीवार के दिन 20 रूप से शुर्य देव को अर्ग देना चाहिए शुर्य देव की पूजा करने से शुक्षम लिधी धन संपत्ती बनी रहती है और शुर्य देव भक्तों को दुश्मनों से दूर रखते हैं मान्यताओं के अंसार रभीवार के दिन ब्रत रखने से तथा कथा का पाठ करने से भक्तों की सभी मनों कामनाएं पूरी होती हैं अगर आप भी रभीवार का ब्रत रख रहे हैं तो इस ब्रत पूजा बिधी को अवश्य सुने रभीवार के दिन असनान करके भक्तों को साप कपड़े पहन लेना चाहिए फिर सुर्य देव को असमरड करके ब्रत का संकल्प लेना चाहिए संकल्प लेनी के बाद मंदिर में भगवान सुर्य की मूर्ती की अस्थापना करनी चाहिए इसके बाद भगमान सुर्य को अशनान करवाएं और उन्हें सुगंध पुष्प अर्पित करें इसके बाद कथा का पाठ करें और धूब दीब के साथ शुर्य देव की आर्थी करें इक तांबी की कलस में जलने और उसमें फूल और चावल डाल दें इतना करने के बाद शुर्य देव के मंत्रों का उच्चारण करें और शुर्य देव को जलर्पित करने के बाद भोजन द्रहण करें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और हमारे चैनल भकती गाथा को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन और पर सेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद